नमस्कार दोस्तों, एकदम से रेस्टोरेंट जैसा, भंडारे जैसा chana daal tadka का रेसिपी आज बताऊंगी और इजी तरीका से बनाऊंगी दोस्तों। वीडियो पे आप लोग बने रहिएगा और एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिएगा। बहुत बढ़िया टेस्टी chana daal Ka tadka बनने वाला है। ये एकदम सिंपल तरीका रहेगा, कम Ingredients के साथ बनेगा और इजी तरीका से बनाऊंगी। वीडियो पे ज़रूर बने रहिए, फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ अभी इसे बनाने। chana daal है नॉर्मल घर का जो होता है वो 200 ग्राम chana daal है दोस्तों। इसको 2 से 3 पानी धुल लेना है। chana daal साफ होने तक इसको धुल लीजिएगा। chana daal धुल जाने के बाद में अगला प्रोसेस बताऊंगी, वीडियो पे बने रहिए। अब इसको कुकर में सेट कर देना है। कुकर में chana daal डाल करके इसमें डूबने तक पानी डालिएगा अपना अंदाज से, जिससे chana daal बढ़िया से पक जाए। 1 चम्मच Namak swad anusar haldi पाउडर 1 चम्मच, 2 से 3 बूंद sarson oil। sarson oil डालने से इसका दाल ऊपर नहीं फेंकेगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा, ज़रूर डालिएगा 2 से 3 बूंद sarson oil। अब इसको 4 से 5 सीटी लगाना होगा, जिससे बढ़िया से दाल पक जाए। अब दाल 4 से 5 सीटी लग रहा है दोस्तों, तब तक के लिए इधर सारा सामान तैयार हो गया है इसका तड़का के लिए। थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा नारियल टुकड़ा, थोड़ा सा मखाना, dhaniya pata थोड़ा सा, एक बड़ा साइज का टमाटर छोटे टुकड़ों में, 2 छोटे साइज का pyaj, Hara mircha तीन, दो तीन अपना अंदाज से जितना तीखा आपको पसंद हो। तड़का के लिए तेज पत्ता, दालचीनी टुकड़ा, बड़ा इलायची, सूखा मिर्चा और जीरा, 2 लवंग, इतना चाहिए। अब इधर दाल पक गया है। दाल को उंगली पर टच करके देखिएगा, दाल बहुत बढ़िया पक जाएगा, तो ये बहुत बढ़िया से मसला जाएगा दोस्तों। तब समझिए कि बढ़िया तड़का होगा। अब दाल को साइड में रखना है, तब तक के लिए एक कढ़ाई बैठाइए इसमें तड़का लगाने के लिए। पहले इसमें dry fruit fry कर लेना है। dry fruit fry हो जाने के बाद में हल्का सा तेल डाल के फ्राई कीजिएगा और इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेना है। अब इसी में मखाना भी हो जाएगा फ्राई। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लीजिए, जिससे हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक जाएगा, हर एक नोटिफिकेशन जाएगा और आप लोग हमारा हर एक वीडियो देख पाएंगे, हर एक रेसिपी सीख पाएंगे। अब देखिए अपना अंदाज से pyaj पकने तक sarson oil डालना है, जीरा 1 चम्मच, दालचीनी टुकड़ा, सूखा मिर्चा, तेज पत्ता, लवंग 2, बड़ा इलायची 1। अब इन सबको पक जाने के बाद में Hara mircha डालना है जो कट करके रखी थी।
एक पिंच इसमें हींग ज़रूर डालिएगा। और सब पक जाने के बाद में इसमें प्याज डाल करके अब गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। फ्लेम को मीडियम रखिएगा, मीडियम से भी मैं कम रखी हूँ। इंडक्शन पर बना रही हूँ दोस्तों, चूल्हा पे मीडियम पे पका सकते हैं। अब देखिए प्याज हल्का पक गया है। अब इसको एक चम्मच कश्मीरी मिर्चा पाउडर डालिएगा और दो से चार बार भून लेने के बाद में इसमें टमाटर डाल देना है। कश्मीरी लाल मिर्चा से स्वाद तो ज़्यादा कोई ख़ास नहीं आएगा, लेकिन इस तड़का का कलर बहुत ख़ास बनेगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब टमाटर पक जाने के बाद में थोड़ा टमाटर पक जाएगा, उसके बाद हाफ chammach garam masala, हाफ chammach golaki jeera powder और हाफ चम्मच सब्जी मसाला, कोई भी रहे, Kitchen King या कोई भी, और थोड़ा सा नमक डालिएगा जिससे टमाटर बढ़िया से गल जाए, क्योंकि नमक तो दाल में पक गया है और हल्दी भी पक गया है, इसलिए मैं इसमें हल्दी नहीं डाल रही हूँ। अब इतना ही फ्राई कर लेने के बाद में पानी डालिए अपना अंदाज से, उसके बाद दाल को डाल देना है। दाल डाल देने के बाद में फिर देखिएगा इसमें मैं क्या और सेट करूँगी, कैसे सेट करूँगी, वीडियो पे बने रहिए। सारा dry fruit इसमें अब डाल करके चला देना है। बढ़िया से चला करके मिक्स करके इसको ढक्कन कवर करके एकदम लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकाना होगा। तीन से चार मिनट पक जाने के बाद में dry fruit भी पक जाएगा इसमें बढ़िया से और कलर बहुत बढ़िया आ जाएगा। दाल भी घुल मिल जाएगा इसमें, बहुत बढ़िया एकदम से तड़का तैयार हो गया है। अब इस तड़का को आप लोग ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा एक बार, और इजी तरीका है, कोई ताम झाम वाला रेसिपी नहीं है, झटपट बनने वाला रेसिपी बताई हूँ दोस्तों। अब चूल्हा से उतार करके इसमें बड़े चम्मच से एक चम्मच घी डाल देना है। घी डालने के बाद में अब इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। देखिए इसका लुक कितना खास लग रहा है। अब इसको आप लोग चावल के साथ खाइए, जीरा फ्राई चावल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए, कुछ में भी ये बहुत टेस्टी लगता है। मतलब रोटी चपाती सब के साथ चलने वाला ये रेसिपी है। तो इजी तरीका से एक बार बनाइएगा ज़रूर। dhaniya pata अब डाल करके इसे गार्निश करके सभी को परोसिए, खिलाइए और इस तरह के chana daal tadka का मज़ा लीजिए। एक बार बनाइएगा इस तड़का को। Bye bye.